और एंसीपी ने था बाबा सिदिकी बडर केस से जुड़ी इस बक्त की बड़ी खबर आ रही है इस मामपले में आपको बताएं जिन तीन शूटर्स पश्चक हैं उनमें से दो यूपी और हर्याना के हैं जिन दो शूटर्स को पलिस पकड़ा हैं उनके नाम धर्मराज और करनेल हैं सुतरों के मताबिक इन दोनों शूटर्स को पंधर दिन पहले ही 9 mm के पिस्टल दी गई थी तो तीन में से दो शूटर्स यूपी और हर्याना के हैं और पंधर दिन पहले ही पिस्टल मुहिया करवाई गई थी और दो आरोपियों के नाम हैं धर्मराज और करनेल अब हत्या के पीछे कौन है इसके बारे में लगाता है अब जाच की जा रही है तीन गोलिया लगी थी और मर्डर के पीछे क्या लौरंस विश्टोई का हाथ है ये भी सवाल उच रहे हैं तो बड़ी खबर आपको बताएं बाबा सुद्ध की हत्या मामले में जुड़ी बड़ी खबर तीन में से दो शूटर्स यूपियो और हर्याना के बताया जा रहे हैं पंद्र दिन पहले पिस्टल मोहिया कराए गई थी तो ये आपको तस्वीरे दिखा रहे हैं इसमें सवाल बहुत सारे उठ रहे हैं कि क्या लौरंस बिश्टोई का इसमें हाथ हैं लौरंस नहीं ओडर दिया था कॉंट्र का खिलर सक लगाता रहा अब कई चीज बता भी रहे हैं उसे पुछताच लगाता जा रही है और आपको बताएं ऐसारे प्रोजेक्ट में विवाद चल रहा था ये भी कही ना कहीं से पूरे घटना करम के पीछे का कारण समझ में आ रहा है फिलहाल प्रतम द्रस् वारदात रात करीब साड़े नौ बजे हुई इस जगे पर बाबा सिद्धिकी के बेटे जीशान सिद्धिकी के दफतर है बाबा सिद्धिकी अपने बेटे के दफतर से निकलते थे तब ही बदमाशों ने उन पर गोली चला दी जानकारी के मताबिक आरोपियों ने बाबा को बिलकुल करीब से गोली मारी, बाबा सिद्धी की को मुंबई के लीलावती अस्पताल ले जाया गया, जहां पर उन्होंने दम तोड़ दिया, पुलिस ने कहा है कि हत्या के लिए नौ एमेम पिस्टल का इस्तिमाल हुआ, पुलिस ने दो संदिक्धों को गिरफतार किया है मुंबई पुलिस की क्राइम ब्रांच अब इस बात का पता लगाने में जुटी है कि हत्या किस ने और क्यों कराई जाच के लिए मुंबई पुलिस यूपी स्टी एफ और हरियाना के सियाईए के संपर्क में है